हाय फ्रेंड्स, ये जो मेरे पास एक एलईडी bulb है, ये अभी जल रहा है क्योंकि हम इसके स्विच को ऑन किए हुए हैं। और ये एलईडी bulb साल के अंदर एक या दो बार हमें चेंज करना ही पड़ता है। तो लास्ट में मैं जब इसे चेक किया तब इसका प्रॉब्लम मुझे मिला। चलिए मैं आपको वही आपको इस वीडियो में दिखाता हूँ आखिर इसमें प्रॉब्लम क्या हो रहा था। हेलो फ्रेंड्स, देखो आप इस वीडियो में अभी ये bulb जल रहा है, अच्छे से जल रहा है क्योंकि हम इसके स्विच को ऑन किए हैं। अब हम इसके स्विच को ऑफ करते हैं। जब हम इसे ऑफ करते हैं तो ये पूरी तरह बंद हो जाना चाहिए, लेकिन ये बंद नहीं हो रहा है। इसके कारण ये जो bulb है बार बार फ्यूज हो जा हो जा रहा था। तो इसके पीछे का प्रॉब्लम ये है कि इसमें जो पावर सप्लाई दिया गया है, इस, इसका जो connection किया गया है, एक्चुअली में स्विच जो है वो live वायर में होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे जो स्विच है वो एक्चुअली में इस बोर्ड में जो connection किया गया है उल्टा किया गया है। स्विच जो है वो हमेशा live वायर में होना चाहिए और neutral लगा हुआ होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर उल्टा किया गया है, जिसके कारण जब हम इसके स्विच को ऑफ भी कर दे रहे हैं तो live वायर उसमें लगा हुआ रहता है और मेन पावर सप्लाई मिल रहा है live, तो वो दूसरे वायर से कहीं ना कहीं से थोड़ा सा कहीं ना कहीं से थोड़ा सा वो जी एन डी ले रहा है, ग्राउंड या ग्राउंड अर्थ ले रहा है, जिसके कारण वो जल रहा है। चलिए मैं आपको इसे ओपन करके दिखा रहा हूँ। ओपन करने के बाद मैं आपको दिखा दूंगा कि ये इसमें इसका जो connection किया गया है वो उल्टा किया गया है। इसे हम ओपन कर दिए तो ये फ्यूज है हमारा, तो फ्यूज में live होना चाहिए। देख सकते हो इसमें टेस्टर नहीं ग्लो कर रहा है, और ये जो है ये दूसरा वायर ब्लैक वायर जो है इसमें टेस्टर ग्लो कर रहा है, जल रहा है। जैसा कि आप देख रहे हो वीडियो में ये टेस्टर जल रहा है। तो इस सब बातों को आपको ध्यान रख के House wiring करना है या फिर खुद से करवाना है। इससे आपका क्या होगा, bulb जो है वो बार बार ख़राब होगा और और भी प्रॉब्लम आ सकता है आपके पास। ये प्रॉब्लम अभी यहाँ पे ख़त्म नहीं होगा। यदि हम इसके वायर को इस बोर्ड में इंटरचेंज भी कर देंगे उसके बावजूद भी जो वो bulb है वो सेम टू सेम वैसे ही जलेगा। इसीलिए इस सब बातों को आपको ध्यान रख के House wiring करवाना है या फिर करना है खुद से। हेलो फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो, तो और वीडियो से कुछ सीखने को मिलता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। धन्यवाद।